कुछ लोगों के लिए काम नहीं करने वाले हैं, पूरे जनता के लिए काम करने वाले हैं, चयागड़े हो, पिछड़े हो, आती पिछड़े हो, अर्पसंख्यक हो, कोई हमारा भाई पीछे ना रुख जाए, जो अंतिम पैदान पे समाज में जो बैक बेंचर आफ सोसाइटी हैं, उसको भी मेंस्ट्री में लाने का हम लोगों का प्रयास है, दवाई, कमाई, सिचाई, सुनवाई और करवाई वाली सरकार देने का, और आज हम लोग सब लोग उस काम में लगें, दो महीने कुछ दिन हुए हैं सरकार को बने हुए, आज आप देख लिजी, लोगों की उमीद, आशा, कितनी बढ़ गी हैं मौजूदा सरकार से, और ये विश्वास हैं लोगों का, लोग विश्वास करते हैं, कि नहीं भाई, ये जो नहीं सरकार जो बनी हैं, ये हम लोगों के लिए काम करेगी, और जैसा है मानिय मुकमनती जी ने पहले कहा था, ये सरकार जन जनता के लिए काम करेगी, हम लोग पूरी तरीके से कुछ लोगों के लिए काम नहीं करने वाले हैं, पूरे जनता के लिए काम करने वाले हैं, चाहे किसी समाज के हो, चाहे अगड़े हो, पिछड़े हो, आती पिछड़े हो, अर्पसंख्यक हो, दलित हो, महादलित हो, सब लोगों को हर वर के लोगों को साथ ले करके चलने का काम करेंगे कोई हमारा भाई पीछे ना रुख जाए जो अंतिम पैदान पर समाज में जो बैक बेंचर आफ सोसाइटी है उसको भी मेंस्ट्री में लाने का हम लोगों का प्रयास है सब लोगों के लिए विकास जो है वो ह तो दो मेना कुछ दिनुवा भी आप देखते जाएं कई काम को हम लोग पूरा करेंगे कोई काम नहीं बचेगा और एक तरह से एक्जामपल हम लोग सेट करेंगे जैसे हम देख पहले कहा कि बिहार मॉडल जो है वो देश अपनाएगा आज अपनाना पर रहा है आगे भी देखिएगा सारे चीजों पर जो हम लोग विस्तार रूप से जो है हम लोगों का रोड़ बैप त्यार है उस रोड़ बैप के हिस हिसाब से माने मुखमंति जी के विजन के हिसाब से सारी योजनाओं को हम लोग जो है जनता के लिए जो हम लोग योजना ला रहे हैं उसको सही ढंग से इंप्लिमेंट हम लोग कराएंगे और यह जनता का सरकार है और इस पहल को जो है हम लोग पूरे इमंदारी से हम लोग निभाने का काम करेंगे ताकि हम लोगों का कुछ कमी जो है वो छूटे ना तो आप सब लोग जो यहाँ उपस्तित हैं हम जितने भी स्वास्व भाग के सभी अधिकारी हैं उनको भी तहे दिल से हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि आप लोगों ने भी जो है सारी चीजों को काम किया है और समय पर implementation जो है वो शुरू किया इसके लिए आपके जितने अधिकारी स्वास विभाग के हैं माने मुक्षमंत्री जी के जितने अधिकारी हैं मुक्षचिव जी हो दिपक जी हो सबी लोगों को दिल से धन्यवाद देते हैं